हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Sanmay Prakash और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल Sarkari Job News। ये 20 मई 2020 के इंपॉर्टेंट current affairs क्वेश्चन है। इसका PDF अवेलेबल है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में विद notes MCQ के रूप में, या आप इसे वीडियो खत्म होने से ठीक पहले मेरे बगल में जो डाउनलोड का लिंक आएगा वहां से ले सकते हैं। पहला क्वेश्चन लेते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट है और हॉट टॉपिक है। क्वेश्चन होगा, विश्व स्वास्थ्य सभा यानी world health assembly में Covid 19 को लेकर किस तरह की जांच के लिए WHO तैयार हो गया है? आखिरकार WHO तैयार हुआ है। इसका आंसर होगा ए और बी दोनों। ओके, क्या क्या है? तो Covid 19 के स्रोत की जांच करना और Covid 19 को रोकने में WHO की क्या भूमिका रही है उस पर जांच करना। तो इन दोनों पर काफ़ी सवाल उठ रहे थे। देखिए, जो world health assembly है उसमें भारत समेत दुनिया के करीब 120 देशों ने WHO की जो कार्यप्रणाली थी उसके साथ साथ चीन की घेराबंदी शुरू की थी और यूरोपीय यूनियन और भारत सहित कई देशों ने ये इस पूरे मामले की जांच के लिए यानी वायरस के स्रोत का पता लगाने के लिए और WHO की जो भूमिका थी पूरे मामले में उसको जांचने के लिए प्रस्ताव पेश किया था। कहाँ पर? विश्व स्वास्थ्य सभा में। ओके, तो जब चारों तरफ से घेराबंदी हो गई उसके बाद WHO के डायरेक्टर जनरल जो टेड्रोस हैं तो उन्होंने कहा कि संगठन जल्द ही स्वतंत्र जांच शुरू करेगा। ओके, हालांकि इस पूरे प्रस्ताव में न तो चीन का नाम है और न ही WHO की जांच के ऐलान में चीन का नाम है। ठीक है, ये क्लियर है। लेकिन ये जो जांच होगी एक तरह से माना जाएगा कि चीन के खिलाफ ही हो रही है, क्योंकि चीन इसका काफ़ी विरोध करता रहा है। और जब चीन ने ये देखा कि चारों तरफ से पूरी दुनिया के देश और उसके जो मुखिया हैं, दुनिया के देशों के राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, चांसलर, वो सब घेर रहे हैं चीन को, अब कोई मौका नहीं है, तब world health assembly में चीन के जो राष्ट्रपति हैं शी जिनपिंग, तो उन्होंने अपने देश का बचाव किया और कहा कि वो भी तैयार हैं और हम विरोध नहीं करेंगे यूरोपीय यूनियन और, और इंडिया का जो प्रस्ताव था उस पर। ओके, तो देखिए शुरू से ही ये बात सामने आती रही है और विवाद का मुद्दा रहा है कि Covid 19 कहाँ से आया, कैसे किया। कई बार ये सवाल उठते रहे हैं कि चीन का जो वुहान लैब है शायद वहाँ से आया या कुछ रिसर्च किया जा रहा था या आर्टिफिशियल रूप से बनाया जा रहा था। हालांकि WHO ने कई बार ये कहा है कि ये वायरस प्राकृतिक है और चमगादड़ से निकलकर फिर दूसरे जीव में आया, फिर मनुष्यों के बीच में आया। लेकिन इस पर सवाल उठते रहे और WHO की भूमिका एक तरह से देखी गई कि वो चीन को बचाव कर रहा है लगातार। तो अब आखिरकार ये जांच जो है शुरू हो गई और स्वतंत्र जांच जो हो गई उसमें WHO की भूमिका नहीं हुई। WHO जरूर स्वतंत्र जांच करवाएगा, एक कमेटी बनाएगा, लेकिन WHO के मुखिया या उनके लोगों की उसमें भूमिका नहीं होगी पूरे जांच के कार्यक्रम में। तो एक अच्छा जो है ये पूरा दिख रहा है, क्योंकि कोरोना ने पूरी दुनिया को एक तरह से डराया हुआ है और अर्थव्यवस्था तो लगभग डूब सी गई है पूरी दुनिया की। ओके, और अमेरिका ने काफ़ी कुछ दबाव भी डाला था और भारत इस मामले में एक तरह से जो है यूरोपीय यूनियन के साथ साथ लीडर बन के उभरा और उसने एक तरह से दबाव डाला प्रस्ताव के तहत और उसको मान लिया गया। चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं। विश्व स्वास्थ्य सभा यानी world health assembly के सेवेंटी थर्ड सत्र के दौरान भारत की ओर से किसने प्रतिनिधित्व किया? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किसने रिप्रेजेंट किया भारत की ओर से? इसका आंसर होगा डॉक्टर हर्षवर्धन, ठीक है, भारत के स्वास्थ्य मंत्री ने। ओके, देखिए दुनिया भर के तमाम देशों के राष्ट्रपति या प्रधानमंत्री ने हिस्सा लिया, लेकिन इंडिया की तरफ से स्वास्थ्य मंत्री ने इसमें हिस्सा लिया। विश्व स्वास्थ्य सभा WHO की निर्णय लेने वाली ये सर्वोच्च संस्था होती है। WHO इसी के कहने पर, इसी की गाइडलाइन पर काम करता है। ओके, और ये जो है पहली बार वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए ये सभा आयोजित की गई थी और मुख्यालय कहाँ पर है? जिनेवा, स्विट्जरलैंड में। आमतौर पर वहीं आयोजित होता रहा है, लेकिन इस बार ये वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू हुआ है। ओके, चलिए आगे भी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इस वीडियो को जरूर शेयर करना तमाम दोस्तों को, ठीक है। क्वेश्चन होगा, रेलवे ने भारत के सबसे शक्तिशाली मेड इन इंडिया इंजन उसको 19 मई 2020 को चलाया है, मतलब ऑपरेशनल एक्टिविटी शुरू कर दी उसकी। तो ऐसा करने वाला भारत कौन सा वहाँ देश बन गया है, क्या देश है? इसका आंसर होगा छठा। ओके, देखिए ये जो ट्रेन है वो आ, कल यानी 19 मई को दीनदयाल उपाध्याय जंक्शन से बरवा डी वहाँ तक ये ट्रेन गई और इसमें 118 वैगन जुड़े हुए थे, मतलब बहुत ही पावरफुल ये इंजन है और इसलिए इतने सारे वैगन को ये लेकर चलने में सक्षम हुआ है। ओके, और भारत के लिए इम्पोर्टेंट है क्योंकि भारत जो है दुनिया का छठा ऐसा देश बन गया है जो स्वदेश में इतना ज़्यादा हॉर्स पावर का इंजन बनाने वाले देशों के क्लब में शामिल हो गया है। ओके, इसका निर्माण जो है मधेपुरा रेल इंजन फैक्ट्री में हुआ है बिहार में, और इसका जो निर्माण है वो और पूरी जो परियोजना है, प्रोजेक्ट है, वो 2018 में शुरू हुआ था और इंजन का जो प्रारूप है वो उसकी डिलीवरी मार्च 2018 में की गई थी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 10 अप्रैल 2018 को इस परियोजना का उद्घाटन भी किया था। अब बाद में ये डिज़ाइन में, इसके डिज़ाइन में काफ़ी बदलाव हुए और फाइनली इंडियन रेलवे ने इसे अपने में शामिल कर लिया अपने कामकाज में। ओके, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। अगला क्वेश्चन है, ये भी बहुत ही ज़रूरी है आपके जानने के लिए, एग्जामिनेशन के लिए। क्वेश्चन होगा, नेपाल ने अपने नए नक्शे यानी मैप में भारत के किस हिस्से को शामिल करके दिखाया है?
भारत के हिस्से को शामिल करके दिखाया है? इसका आंसर होगा उपरोक्त सभी, डी। कौन कौन से? काला पानी, लिपुलेख और लिम्पिया धुरा, ये तीनों जगह है। तो नेपाल सरकार के कैबिनेट ने इस नए नक्शे को मंजूरी दे दी है और ये विवाद काफ़ी लंबे समय से चल रहा है नेपाल की ओर से। और ये मामला तब जब बढ़ गया है जब भारत ने 8 मई को लिपुलेखा धारचूला जो नया रोड है, जो कि मानसरोवर यात्रा के लिए जिसका उद्घाटन रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने किया था, तो उसी के बाद से नेपाल जो है वो गुस्से में आ गया था और नेपाल ने इसको एक तरफा फैसले बताते हुए, भारत का एक तरफा फैसला बताते हुए आपत्ति की थी। और उसका दावा ये है कि महाकाली नदी के पूरब का जो इलाका है वो नेपाल की सीमा में आता है, जबकि भारतीय विदेश मंत्रालय का ये कहना था कि लिपुलेख जो है वो भारत की सीमा में है और लिपुलेख मार्ग से ही, उसी रास्ते से पहले भी मानसरोवर यात्रा होती रही और भारत जो है उस पर अपना दावा करता रहा है। अच्छा, इससे पहले भी पिछले साल जब भारत ने अपना नक्शा जब जारी किया था, नया नक्शा, तो उसमें इन सब इलाकों को शामिल किया हुआ था। उस समय भी नेपाल ने आपत्ति जताई थी। तो यहाँ कुछ बातें समझने की ज़रूरत है कि भारत नेपाल के बीच में क्या विवाद है और कब से शुरू हुआ है। देखिए, उस समय की बात है जब ब्रिटिश शासन था भारत में, तो नेपाल और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच में 1816 में एंग्लो नेपाल युद्ध के बाद सुगौली समझौता हुआ था। दोनों देशों के बीच में, यानी दोनों के बीच में, ईस्ट इंडिया कंपनी और नेपाल के बीच में युद्ध हुआ था। उसके बाद फिर सुगौली समझौते पर सिग्नेचर किया गया और नेपाल का ये दावा है कि सुगौली समझौते में काली नदी को भारत और नेपाल की पश्चिमी सीमा दिखाया गया था और इसी आधार पर नेपाल जो है लिपुलेखा और अन्य जो तीन जगह हैं उनको अपने क्षेत्र का होने का दावा करता है। हालांकि अब तक ये सब इलाके नेपाल अपनी इंटरनेशनल बॉर्डर, जो उसका जो उसका मैप था इंटरनेशनल बॉर्डर को लेकर, तो उसमें पहले इसको शामिल नहीं किया था, लेकिन अब नेपाल की कैबिनेट ने उन सब जगहों को जो शामिल कर लिया है। देखिए, भारत और नेपाल के बीच में करीब चौवन जगह हैं जहां पर सीमा विवाद है, उसको लेकर वो है। ओके, अच्छा, नेपाल इतना ही नहीं रुका है कि उसने अपना नया नक्शा जारी कर दिया, उसमें भारत की जगह जगहों का, भारत के इलाकों को उसने अपने मैप में शामिल कर लिया। और वहाँ के प्रधानमंत्री जो के पी शर्मा ओली हैं, उन्होंने भारत पर तंज भी कसा है। संसद में ये कहा उन्होंने, भारत का राजचिन्ह जो है सत्यमेव जयते वो है या फिर सिंहमेव जयते हैं, मतलब वो कहना यह चाहते थे कि भारत जो है वो अपनी ताकत से जीत चाहता है, अपने जो नेपाल के हिस्सा है उसको लेना चाहता है। देखिए, ये जो पूरा मामला है ये एक तरह से भारत और नेपाल के बीच में एक तरह से खाई पैदा हो रही है। नेपाल में जो है काफ़ी प्रदर्शन हो रहे हैं कि भा, भारत ने क्यों उस जगह पर रोड बना लिया है। और एक समय ऐसा था जब भारत और नेपाल बहुत गहरे दोस्त थे दोस्त थे, लेकिन पिछले कुछ वर्षों से आ, कुछ साल पहले ऐसा भी देखने को मिला था जब आ, भारत ने एक तरह से नेपाल के जो तेल सप्लाई है उसको रोक दिया था। हालांकि इसका कभी ऐलान नहीं किया गया, लेकिन नेपाल ने आरोप लगाया था, एक वक्त आया था उस समय भी। और उसके बाद से पिछले पाँच छः सालों से लगातार जो है रिश्ते बिगड़ते जा रहे हैं। पड़ोस का देश है और ऐसे में ये एक तरह से चिंताजनक बात है, आपके एग्जामिनेशन के लिखने लायक भी है। और ये अभी भारतीय सेना को जो चीफ हैं इस वक्त नरवणे, तो उन्होंने ये कहा था कि नेपाल जो है ये सब जो हरकतें कर रहा है वो किसी दूसरे तीसरे देश के कहने पर कर रहा है। उनका इशारा चीन पर था, लेकिन उन्होंने चीन का नाम नहीं लिया था। तो एक तरह से पूरे मामले में देखने को मिल रहा है कि चीन जो है वो भारत को घेरने की कोशिश कर रहा है आ, नेपाल के माध्यम से। और इसे हो क्या रहा है, नेपाल में जो पहले भारत के प्रति सिंपैथी होती थी, दोस्ती का नाता हुआ था, लेकिन अब वहाँ एक तरह से दुश्मन माना जा रहा है। वहाँ प्रदर्शन हो रहे हैं, लोगों को एक तरह से उत्साहित किया जा रहा है इसके लिए कि भारत के विरोध में आप प्रदर्शन करो, नारे लगाओ। तो ये एक मामला है और भारत को इस मामले को टेकल करना चाहिए। हालांकि जो सोर्सेज हैं जो और मीडिया ने ये कहा था, मीडिया में जो न्यूज़ आई थी सोर्सेज के हवाले से कि भारत ने ये कहा है कि Covid 19 तक रुक जाओ, फिर हम इसको बातचीत करेंगे और बातचीत से इस पूरे मामले को सुलझाएंगे। तो एक इंपॉर्टेंट बात थी जिस पर थोड़ा सा डिटेल मैंने बताया, लेकिन वो आपके जानने के लिए इंपॉर्टेंट था इसलिए बताया। अगला क्वेश्चन लेते हैं, नियमों का पालन नहीं करने पर आरबीआई ने कितने नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज यानी एनबीएफसीज का लाइसेंस रद्द कर दिया है? आंसर होगा चौदह। देखिए उन्नीस मई को आरबीआई ने जो है अपने नियमों का, अपने कानून का जो पालन करते हुए और इन सब कंपनियों का जो रजिस्ट्रेशन रद्द कर दिया है। बहुत सारी कंपनी है, Jai Bharat credit limited, Dani leasing company, Honhar investment limited वगैरह वगैरह। तो चौदह हैं। इन सब की डिटेल मैंने वीडियो के जो डिस्क्रिप्शन में जो अवेलेबल है PDF उसमें दे दिया है, तो वहाँ से भी आप पूरा देख सकते हो। अच्छा, इसके अलावा इन मामले इस मामले में एक और डेवलपमेंट देखने को मिल रहा है, वो ये कि नौ एनबीएफसीज ने खुद को अपने अलग कर लिया है अपने काम से, मतलब लाइसेंस उसने सरेंडर कर दिया है। इसमें रिलायंस नेट लिमिटेड और इसके अलावा बहुत सारी और कंपनियां हैं। और ये माना जा रहा है कि अभी जो Covid 19 हुआ है उसकी वजह से एन बी एफ सीज की ऐसी संख्या बढ़ेगी जब लाइसेंस सरेंडर कर देंगे, क्योंकि काफ़ी दिक्कत हो रही है, लोन नहीं ले रहे हैं लोग और मोरेटोरियम होने से उनको पैसे भी नहीं आ रहे हैं, तो एक संकट हो गया उनको।
चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं। रत्नाकर मतकरी का निधन हुआ है 17 मई को Covid 19 की वजह से। तो किस भाषा के प्रसिद्ध नाटककार, साहित्यकार और निर्देशक थे? आंसर होगा मराठी। मराठी के बहुत मशहूर व्यक्ति थे और बच्चों से बड़ों तक के लिए, सबके लिए वो साहित्य लिखते थे और काफ़ी उन वो जाना माना नाम है। बहुत सारे अवार्ड भी मिल चुके हैं। आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन। उससे पहले बता दूं कि 2020 का जनवरी टू अप्रैल current affairs available है, रिच कंटेंट के साथ MCQ है विद नोट्स। ओके, इसके अलावा 2019 का भी current affairs अवेलेबल है टोटल डिटेल के साथ। बहुत सारे क्वेश्चन है उसमें आपके एग्जामिनेशन में काम आ सकते हैं। आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देख लेना। अगला क्वेश्चन है, Covid 19 महामारी के बीच में बिना दर्शक के कौन सा पहला यूरोपीय फुटबॉल टूर्नामेंट शुरू हुआ है? इसका आंसर होगा बुंदेसलीगा। ओके, जर्मनी की प्रसिद्ध ये फुटबॉल लीग है। 16 मई से ये शुरू हो चुका है और ऐसा पहली बार है दुनिया में भी अगर कहें कि कोई भी टूर्नामेंट अगर किसी स्टेडियम में हो रहा है तो वो है ये। ओके, ये मैच हो रहा है और ये काफ़ी पॉपुलर है यूरोप में। इसकी स्थापना 1963 में हुई थी। 18 टीमें शामिल होती हैं इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय नौसेना में 15 मई को कौन सा युद्धपोत शामिल किया गया? आंसर होगा I N L C U L five seven. Okay, इसका पूरा नाम कहेंगे Indian naval landing craft utility. ठीक है, लेफ्टिनेंट जनरल पी एस राजेश्वरा जो कि अंडमान और निकोबार कमान के कमांडर इन चीफ हैं, तो उन्होंने ही पंद्रह मई को पोर्ट ब्लेयर में इसे जो है नौसेना में कमीशन कर लिया है और ये सातवां लैंडिंग क्राफ्ट यूटिलिटी ये जहाज है। ओके, और ये बहुत सारा काम आएगा और ख़ास तौर पे वो जो इलाका है अंडमान निकोबार के आसपास का, वहाँ से बहुत सारे जहाज गुजरते हैं और ऐसे में उन पर नज़र रखने के लिए ये बहुत काम आएगा। अगला क्वेश्चन है, national real estate development council यानी नरेडको का नया महानिदेशक किससे नियुक्त किया गया? आंसर होगा राजेश गोयल। ओके, राजेश गोयल को ये बनाया गया। अगला क्वेश्चन है, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने डिफेंस टेस्टिंग इंफ्रास्ट्रक्चर स्कीम को कितने करोड़ रुपए की मंजूरी दी है? आंसर होगा 400 करोड़ रुपए। इसके थ्रू ये होगा कि डिफेंस और एरोस्पेस के क्षेत्र में जो काम करने वाली प्राइवेट कंपनियां हैं उनको टेस्टिंग के लिए जगह मुहैया कराया जाएगा बहुत सस्ते कीमत पर, ताकि वो जो स्टार्टअप्स हैं इंडिया की डिफेंस सेक्टर में वो बेहतर से काम कर सके और कुछ इनोवेटिव जो उपकरण है वो सब तैयार कर सकते हैं। तो दोस्तों ये था इंपॉर्टेंट current affairs, कैसा लगा जरूर बताना और इसका PDF मेरे बगल में लिंक आ गया है डाउनलोड का, वहाँ से क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं या आप इसे वीडियो के डिस्क्रिप्शन से भी डाउनलोड कर सकते हैं, वहाँ भी लिंक मैंने दे दिया है। और जिन लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया ज़रूर करना, साथ में बेल आइकन दबाना मत भूलना। ओके, कल मॉर्निंग को मिलेंगे।